खमगणी राम राम वेलकम बाक तु मैं चैनल कैसे हैं आप सब लोग आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और सर्दियों में शादियों का मज़ा ले रहे होंगे जैसा कि मैंने पिछला वीडियो अपना शेयर किया था शादी पर आज आप देख रहे होंगे कि ये कुछ अ कैसे आपको लगाने हैं तो चलिए अब चलते हैं आगे तो वीडियो देखने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए यूसफुल लगता है तो शेयर कीजिए और अब चलते हैं आगे सो गाइस मेरे पास दो टाइप के एक्स्टेंशन हैं ये स्ट्रेट हेर के एक्स्टेंशन है और दूसरा जो है वो वेवी है इन दोनों का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी और आप वहाँ से बाई कर सकते हैं इने तो अब चलते हैं कि इने कैसे लगाना है तो ये जो आप देख रहे हैं ये है वेवी कर्ल एक्स्टेंशन और इसमें इस तरह से पांच क्लिप्स आते हैं जिने आप बालो में हुक कर सकते हैं और ये बिल्कुल स्टिक हो जाता है और बिल्कुल भी मूव नहीं करता और ये डाक ब्राउन शेड है जो मेरे हैर से बिल्कुल मैच करता है और एकदम एवन लगता है मेरे हैर के साथ में और अब चलते हैं कि इसे लगाना कैसे है जो की बहुत ही सिम्पल स्टैप है और ये बिल्कुल मैच करता है हुआ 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 है लग रहा है ना मैजिकल एकदम और अगर आपके डाक ब्राउन कलर है बालो का तो ये बहुत ही कमाल लगने वाला है आपके हैस में और आपके हैस एकदम कमाल के लगने वाले हैं और आप इंसे बहुत सारे हेस्टैल्स भी बना सकते हैं अगर आप मुझे कमेंट करके पूछेंगे तो मैं आपके लिए जरूर वीडियो बनाऊंगी साइड से अगर आप इसको परफेक्टली लगाएंगे तो ये बिल्कुल भी नहीं दिखता है एकदम हाइड हो जाता है बस जैसा मैंने बताया है इसे वैसे ही अपलाई कीजिए और आप चाहें तो इस तरीके से पिन अप करके हैस्टैल कर सकते हैं जैसा कि मैं बता रही हुआ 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 है हुआ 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 है तो गाइज अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज इसे लाइक कीजिए शेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और हाँ प्लीज बैल आइकन को प्रेस जरूर कीजिए ताकि मेरे सारे नोटिफिकेशन्स आपको मिल जाए और मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए इंजोई बाई खमागनी राम राम